राजाराम मैंने कहता था जिसका जो कारिय है वही कारिय उसे करते रहना चाहिए नहीं तो ये शुद्र भी एक दिन अपना सर उठाकर हमको ग्यान पढ़ाएंगे राजाराम तुमको संगत कहेंगे शंबुक तुमने धर्म की मर्यादा का उलंगन किया है मैंने किसी धर्म की मर्यादा का उलंगन नहीं किया है मैं एक ही धर्म को मानता हूँ वो धर्म है प्रकर्तिक धर्म और उसके अनुसार सभी मानव समान है ना कोई प्रामण है ना कोई शूद्र है देखा देखा इसकी जीवा कैसी लप लपा रही है बाविश्य में सास्त्र धर्म की शिक्षा देकर तुम राजा राम को ही आवान दोगे रिशी, हमें किसी रायसत्ता और व्यवह की लालसा नहीं है हमें तो सिर्फ एक मानो जैसा जीवन वेतीत करना है और फिर बस समात करो तुम्हारे वचन दोग्षिर के अपढ़ लिए हमें ही ज्ञान की भाषा सिखाने लगे राम, ये प्राधी है और इसे दण मिलना ही चाहिए नहीं तो ऐसे पापियों के करन हमारे राज्य में आपत्ती आ सकती है आपके धर्म की पाप और पुर्ण की कल्बना से मैं अच्छी तरह परचितू पसारा पाखंड आपने अपने स्वार्त के लिए रचा है और सारी प्रजा को मूर्क बना रहे अपनी वानी को रोको शंबुक हम अपने परंपुज गुरु का और अपमान नहीं सह सकते तुमने धर्मोलंगन किया है जिसके कारण हमारे राज्य में एक ब्रामन पुत्र की अलपायू में मृत्य हो गई हम अपने राज्य के ब्रामन को और व्यथित नहीं कर सकते शूद्र किन्तु ब्रामन पुत्र की मृत्य का कारण मैं कैसे हो सकता हूँ हे राजन बड़ी नम्रता से दो सहास का रहा हूँ आप तन के अपने मंदर पड़ में ज्छांक कर तो देखें तो आपको पता चलेगा कि आज की और कल की आपकी छवियों में कितना अंतर पड़ा है हे मर्यादा प्रशोर्तम राजा के अहंकार को कुष्ण के लिए त्याकर तो देखो मुझे स्वपने में भी आशर नहीं थी कि देवताओं कि मानेवर दशरत पुत्र राम का इतना नैतिक पतन हो जाएगा किस दिमास कह दिया तो आपके सोचने की शक्ति छीन हो गई करो राम कि जब जब किसी शूत्र ने परंपरागत सामाजिक दास्ता की बेडियां तोड़ने की चेश्टा की तब तब धर्मान्दों ने उसकी हत्या कर दी मुझे मृत्यू का भय नहीं राम एक शम्मुक जाएगा तो दूसरा शम्मुक निश्चित ही पैता होगा शम्मुक मैं राम स्वाभिमान और सतंतरता का लगुष जीवन भी तास्ता और अपमान से भरे दिरगायू से कई गुणा सुकर है अब यदि एक भी शब्द तुम्हारे मूख से और निकलाते हैं मैं सत्य हूँ और सत्य की कभी मृत्य नहीं होती न्याय प्रिय प्रहूराम चंदर की करो जैजेकार करो प्राम्हनों के जाल में फसे श्री राम चंदर की जैजेकार करो कपट से बाली का वत करने वाले श्री राम चंदर जी की जैजेकार करो अपनी पत्नी का त्याक करने वाले श्री राम चंदर की जैजे कार करो महर्शी शंबुख का वत करने वाले राम की जैजे कार करो करो जैजे कार करो ताकि इनके काले कारनावों पर परदा पढ़ता रहे अगर तुम्हें धनुर्धारी बनना ही है तो जाओ अभ्यास करो अभ्यास करने से कुछ भी प्राप्त हो सकता है कर अभ्यास कर अभ्यास प्रियार्जुन तुम्हारा प्रश्ण बिल्कुल उचित हैं। कि यूध्य विद्या में योध्छा को यूध्य की सम्पूरन कलाओं में पारंगत होना चाहिए। केवल एक कलाओं में पारंगत होने से कोई भी पूर्ण योध्धा नहीं हो सकता। किन्तु गुर्देयों धनुर विद्या को तो सब्स्रश्च कहा गया है तुम तो जब तब अपने प्रिशंसा में मगन रहते हो मेरी प्रिशंसा हां धनुर्धारी होना तुम्हें विश्यर को भटकाना अच्छी तरह आता है भीम राता कि तो यह आदत है बिना किसी कान के कि सिसे भी उलच पड़ते हैं कि तो नकुल तुम क्यों भीम ब्राता की बात पर कटू टिपने कर रहे हो भीम की गदा के सामने तो बड़े-बड़े धनूर्दारी मैदान चोड़ने पर विवश हो जाते हैं हम बांडव कितने भागशाली हैं जो गुर्देव जैसे का हमें आशीरवाद मिला अर्जुन सत्य कह रहा है गुर्देव आपके विशेश प्रेम तथा वात्सले से ही हम बांडव सारे प्रत्विस्तिल पर अजे होंगे मेरे प्रिये शिश्यों मैंने हमेशा तुम सबको पुत्रवत माना है और तुम्हें शिक्षा देने हैं तु अपने सम्पूर्ण अस्त्र शस्त्र विद्या का भांडार तुम्हें सोपा है जो कवरों के पास भी नहीं है गुर्देव आज चलिए रक्त की एक बून भी नहीं बेनाक्षाती पहुंचाए गुर्देव ये कला आज तक हमें नहीं सिखाई अर्जुन आज तक मैंने अपने मन और वचन से अपनी सम्पूर्ण विद्या का दान केवल तुम्हीं लोगों को दिया है पता नहीं कौन होगा ये धनूर्धारी धनूर विद्या का इतना श्रेष्ठ प्रदर्शन मैं भी प्रतमताहई देख रहा हूं ठीक है आओ देखते हैं कौन है ये धनूर्धारी कौन हो तुम लोग भद्र पुर्शों तुम्हारे आगमन से मेरे एकाग्रता भंग हो रही है मैं युदिश्चिर ये मेरे अनुज भीम आर्जुन नकुल और सहदेव क्षमा चाहता हूं वीरपुर्शों मुझे पता नहीं था कि आगंतुक आप लोग हैं क्या उसकुत्ते के मुख तुमने ही जी हां मानने वर वो मेरे अभ्यास के एकाग्रता को भंग कर रहा था कांसे शिखिए कला कौन है तुम्हारे गुरु मेरे गुरु है गुर्देव आश्रवाद दिजिये गुर्देव उठो वत्स हे वीरपुरुष काउन हो तुम तुम्हारी कला का श्रेष्ठ प्रदर्शन देक करम प्रभावित हुए धन्य भाग मेरे गुर्देव आप स्वयू चलकर मेरे अभ्यास थल तक आए हे वीर धनुर्धारी कहां से सीखिए तुमने एकला काउन है तुम्हारे गुरु किस वंश के हो तुम गुर्देव मेरा नाम एक लव्व है मैं आधिवासी हूं आधिवासी और धनुर विद्य किसने सिखाई ये तुम्हें ये विद्या गुरुदेव चलिए आप स्वयम उनके दर्शन कर लीजे चलिए गुरुदेव गुरुदेव ये रहे मेरे परंपुज्य गुरु श्री द्रोणाचार्य जी मैं और तुम्हारा गुरु? हाँ गुरुदेव आप ही मेरे गुरु है गुरुदेव आपने तो हमें वजन दिया था फिर ये विद्या इसे कैसे सिखाई देखो एक लवब मैंने प्रत्यक्ष आ प्रत्यक्ष कभी भी तुम्हे धनुर विद्या की शिक्षा नहीं दू गुरुदेव मैंने तो अपने मन से आप ही को अपना गुरु माना है मेरा अंतर्मन सदा आप ही की पुजा करता आया है गुरुदेव या आप ही की प्रतिकृती है मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है एक लवब तुम्ही सारा वृत्तान्त विस्तार से कथन करो गुरुदेव आप भूल गए स्मरन कीजे कुछ वर्ष पुर्व मैं आपके पास धनुर्विद्या प्राप्त करने की कामना लेकर आये था किन्तु किन्तु आपने मुझे गुरुदेव सचमुझ भूल गए मुझे युद्ध कला में सबसे महत्व पूर्ण आयाम है एकाग्रता युद्धा अगर एकाग्र चित्त हो तो गदाही क्या वो किसी भी शस्त्र का प्रयोग निपुन्ता से कर सकता है विजय प्राप्त कर सकता है आज तुम लोग मेरे समक्ष शस्त्र विहिन उपस्तित हो क्योंकि विशेश प्रयोजन से मैंने तुम लोगों को निशस्त्र यहां बुलाया है ताकि तुम लोग एकाग्र चित्त को प्रधानता दे सको गुर्देव गुर्देव मैं आपसे एक याचना करने आया हूँ याचना कैसी याचना गुर्देव बच्पन से ही मैं एक स्वपन देखते आया हूँ कि मैं सबसे बड़ा धनुर्दाली बनूँ गुर्देव मैं आपसे याचना करता हूँ क्या आप मुझे विद्धादान करें? उठो वाट्स सर्व प्रथम मुझे ये बताओ तुम्हारा नाम क्या है? कौन हो तुम? किस वन्ष के हो? गुर्देव मेरा नाम एकलव है मैं आदिवासी हूँ क्या? आदिवासी? क्या सेवा धर्म छोड़कर शुद्र चत्रिय बनेंगे? धर्म के विर्दाचरण करेंगे? शुद्र होकर धर्म ओलंगन का विचार भी मन में लाने का सहस कैसे कर रहे हो तुम? अब तो ब्राता अर्जुन शुद्र भी तुम्हारे साथ धनूर विध्या सीखने लगेंगे? ब्राता भीम अब तुम भी सावधान हो जाओ कहीं ऐसा नहों कल कोई शुद्र गदाव उठाए तुम कोई लग करने लगें? देखो एक लव धर्मानुरुप धनूर विध्या सीखने का अधिकार केवल क्षत्रियों को है और तुम्हें ये विध्या सिखा कर मैं धर्म के नियमों की बली नहीं दे सकता मेरा तुम्हें कुछित सुझाव है धनुर्विद्या सीखने का विचार तुम अपने मन से ही त्याग दो किन तु गुर्देव मेरा स्वप्न देखो एकलव मैं विवश हूँ मैं तुम्हें अपना शिष्य नहीं बना सकता अगर तुम्हें धनुर्धारी बनना ही है तो जाओ अभ्यास करो अभ्यास करने से